केंदेल सरकार का एक वाश कूड होने पर राज्य मंत्री ने लोगों को घरगण जाकर पंप्लेट्स बाटकर सरकार की योजनाओ और कार्यों की जानकारी दिये रहे हैं इसी किते हैं जम्तर संबल की चल्दोसी में आज मादवित शिक्षा राज्य मंत्री गुलाबो देवी ने कारे करताओं के साथ राय सकती मोहले में लोगों के घरगण जाकर लोगों को पंप्लेट्स बाटे ताथा एक वश में सरकार के द्वारा किये गए कार्यों की जानकार इस अपसर पर प्रदेश सरकार में मादवित शिक्षा राजी मंत्री गुलाबो देवी ने बताया कि हम लोगों को प्रदान मंत्री का पात्र मिला है जिसके अधार पर हम लोग घरगण जाकर लोगों को केंदे सरकार द्वारा पिछले एक बश में किये गए कार्यों की जा में परिवार की ख़ास की चिंता करती अपनी चिंता करती है जो सरकारी नियम है उन्स सब का पालन करती है वह। कि अपने परिवार की चंटा वह कि अपनी स्वास्त चंटा लिए सरकारी नियमन करते मारे बचा जा सकता है यही एक हो अधियान के त्याइट को लेका करना आज 11-11-11 तक करना तो प्रिवाद कर रहे हैं अज घर घर जाकर हमें ये बताना है कि हमारी केंजी सरकार में एक बड़ पूरा होनी पर क्या करने हैं और बिगत कारिये तो सब लोगों की संगान में हैं तो ये सारा जोरह है सब कारियों पार कि जो जो जनता के हित्मे कारी किये हैं इसकी अत्रिक्त हम जनता से भी अफील कर रहे हैं जहां एक और हमारे प्रधान मिंतीजी अफील कर रहे हैं हमारे मानी मुख्य मिंतीजी अफील कर रहे हैं वह हम भी जनता से अफील कर रहे हैं कि जीवन जीने के लिए काम तो किया ही जाएगा घर से बाहर भी निकला जाएगा लेकिन जो नियम निर्धारित किये गए हैं हमारी सरकार के द्वारा जो नियम निर्धारित किये गए हैं स्वास दिवाक के द्वारा उनका पालन करते हुए हम जीवन जीएं और आवश्यक कारिये हो तभी बाहर निक व्यक्ति के अंदर से कम हो रहा है और यही एक खत्रे का कारण है तो मेरी जनता से अपील है कि अपने दिमाग में यह रखते हुए कि हमें सुरक्षित रहना है हमें परिवार को सुरक्षित रखना है आसपास के बातवर्ण को सुरक्षित रखना है तो हम सरकार द्वारा बना रखें जो जैसे भी सुरक्षित रह सकते हैं कम से कम बहान नहीं